Hello guys, नमस्कार। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ देसी ड्राई चिकन की रेसिपी। बहुत ही सिंपल तरीका से बनाएंगे हम, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो मुझे पक्का गारंटी है कि आपके मुंह में ज़रूर पानी आ गया होगा। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दें। न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आते रहें। तो गाइस, सबसे पहले हमें ले लेना है एक पैन, और पैन में सबसे पहले हम ड्राई रोस्ट करने वाले हैं सूखी लाल मिर्च और साथ ही साथ काजू। तो मैंने यहाँ पे चार से पाँच लाल मिर्च ले लिया है और साथ ही साथ मैं यहाँ पे ले ली हूँ काजू, सात से आठ मैं यहाँ पे काजू ले ली हूँ। इसे एक से डेढ़ मिनट तक हमें ड्राई रोस्ट करना है, बिल्कुल धीमी आंच पे, बिल्कुल लो फ्लेम पे। गाइस, अगर आप नॉनवेज के शौकीन हैं तो एक बार इस मेथड से, इस प्रोसेस से ज़रूर ट्राई करें, बहुत लाजवाब बनती है ये रेसिपी। तो गाइस, ये हो चुका है। अब यहाँ पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसे निकाल लूँगी किसी भी बाउल में। तो गाइस, इसे थोड़ा सा ठंडा करके हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। जब ये दरदरा सा ग्राइंड हो जाएगा तो उसमें मैं डाल दूंगी एक बड़े साइज़ का चॉप किया हुआ टोमेटो और दोनों को हम प्यूरी बना लेंगे। गाइस, मैं यहाँ पे ले ली हूँ एक बड़े चम्मच तेल और तेल में मैं थोड़ा सा बटर भी डाली थी, ये ऑप्शनल है। अब यहाँ पे मैं डाल दूँगी एक बड़े साइज़ का प्याज को चॉप करके मैं यहाँ पे डाल दी हूँ। गैस का फ्लेम हमारा मीडियम टू लो है। इसे हमें थोड़ी देर तक ट्रांसपेरेंट होने तक इसे कुक करना है। तो ये देखिए, प्याज हल्का पक चुका है। तो अब इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो चलिए इसमें डाल देते हैं हम। सबसे पहले मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। तो एक चम्मच मैं यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दी हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ हल्दी पाउडर, लाल मिर्च और धनिया पाउडर। तो यहाँ पे मैं डाल दी हूँ हल्दी पाउडर। इसके बाद मैं डाल दूँगी धनिया पाउडर और साथ ही साथ मैं लाल मिर्च भी डाली हूँ। तो लाल मिर्च पाउडर का बिल्कुल ध्यान रखिएगा क्योंकि हमने सूखे मिर्च को भी ग्राइंड किया है, वो भी इसमें डालेगी। तो बिल्कुल आप तीखा का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। वैसे ये जो dry chicken बनता है ये थोड़ा सा स्पाइसी भी बनता है। तो इसे हमें थोड़ी देर तक कुक करना है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन पीसेस। तो यहाँ पे मैं ऐड कर दी हूँ चिकन पीसेस।
गाइस, यहाँ पे आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि गैस का फ्लेम हमें हाई नहीं रखना है, मीडियम टू लो पे ही रखना है इसे हमें। इसे एक बार मिक्स करने के बाद अब मैं यहाँ पे ये प्यूरी डाल दूँगी जो हमने टोमेटो और साथ ही साथ काजू और मिर्च का जो प्यूरी बनाया था वो मैं यहाँ पे डाल दी हूँ। गाइस, ऐसे बनाने से इसका जो कलर है वो बहुत ही प्यारा आता है। अब इसे हमें ढक के कुक करना है। थोड़ी थोड़ी देर पे हम इसके लीड को हटा के और उसके बाद स्टर कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं नमक भी डाल दी हूँ स्वाद अनुसार। और ये देखिए बहुत ही प्यारा सा कलर भी आ गया है इसका। तो अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी कस्तूरी मेथी। इससे बहुत ही अच्छा सा फ्रेगनेंस भी आ जाता है और टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा उभार आ जाती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पे गरम मसाला भी ऐड कर दी हूँ। अब यहाँ पे मैं कोई भी और इंग्रेडिएंट ऐड नहीं करने वाली हूँ, सारा इंग्रेडिएंट मैं ऐड कर चुकी हूँ। और गाइस, बिल्कुल धीमी आंच पे इसे मैं पकने दे दूँगी। थोड़ा सा इसमें पानी डाल के हम इसे कुक कर लेंगे। और जितना भी आपको ड्राई रखना है उसके अकॉर्डिंग आप इसको ड्राई रख लें। और ये हमारा परफेक्ट dry chicken रेडी हो चुका है, बिल्कुल desi style का, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में। आप इसे रोटी के साथ खाएं, बहुत मज़ा आएगा। और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर Share कीजिएगा।